ICAI exam guidelines के हिसाब से What all things that you need to carry for your exams आपको अपने center पे क्या-क्या चीज़ें carry करनी है उसको आज ही एक तरफ करके रख दीजे What all things you need to carry Of course, the very very important, your admit card आपको अपना admit card carry करना है But कुछ लोगों के admit card में मुझे बहुत सारे queries भी आ रहे थे Problem है, जैसे for example signature missing है या आपका photo missing है ऐसे case में आप क्या कर सकते है एक A4 size paper पे आप अपना registration number अपना role number आपका जो attempt है वो mention करें उस पे अपनी photo chip काएं और अपना signature करें और उसे किसी CA से attest कर वा ले तो please do that in case अगर आपके admit card में कोई problem है ठीक है And the next thing that you need to carry is your identity proof that means you can carry your adhaar card एक आप अपना ID proof carry कर सकते हैं अधाar card carry कर सकते हैं उसके अलावा stationery में आपको black pen से ही exams लिखना होता है तो at least 2-3 black pen ball pen black ball pen ध्यान रखिएगा black ball pen से ही exam लिखने हैं तो उसे carry करिएगा उसके अलावा आप pencil, eraser and ruler ये सारी चीजें आप carry करना important है क्योंकि इन चीजों की requirement आपको लगेगी and the other thing being आपको मैं एक चीज़ सज़ेस्ट करती हूँ जो writing pad होता है छोटे में हम जब exams देने चाते थे तो writing pad carry करते थे तो मैं आपको suggest करूंगी writing pad भी carry करना क्योंकि कई बार जो benches होती है वो उतनी ज़ादा smooth नहीं होती तो problem आजा दिये लिखने में तो please writing pad भी carry करिएगा and very very important your calculator try करें कि दो calculator carry करें in case if one doesn't work then you have a spare one तो please calculator को carry करना मत भूलना I'm sure आप सीए के बच्चे है ये चीज़ तो आप नहीं भूलेंगे तो ये stationary आपको carry करनी है black ball pen, pencil, eraser, ruler, calculator basic चीज़े हैं इसके kit बनाके आज ही side रख ले admit card आपका मैंने आपको बता दिया है admit card में problem है तो क्या करना है वो भी मैंने आपको यहाँ पे suggest कर दिया है writing pad carry करना चाहिए क्योंकि कई बार benches उतनी ज़ादा smooth नहीं होती है उसके अलावा एक watch carry करना बहुत ज़ादा important है क्योंकि exam में time का track रखना बहुत important है तो please एक watch कई बर हम watch पहनना actual में हमें याद तो होता है पर भूल जाते हैं तो please एक watch please पहन के जाईएगा क्योंकि track रखना time का बार-बार आपको नहीं तो examiner से time पूछना पड़ेगा which is not good so rather keep a watch with you and ये watch से आपका time track होता रहे तो please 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 watch carry करना मत भूलना तो ये सारी चीज़ें mandatorily please आप carry करिएगा ताकि आपको exam center में जाके कोई दिक्कत ना हो and most importantly जो पहला page होता है मतलब जिस page में जो आपकी exam की जो copy होती उसको जो first page होता है जिसमें आप अपना role number लिखते हैं ये सारी चीज़ें please ध्यान से फिल कीज़ेगा क्योंकि बाद में बच्चे पता है क्या बादम गलती से role number लिख दिया ये role number काटना पड़ गया please शांत दिमाग से चीज लिखिएगा क्योंकि ये चीज़ें हम आप से expect आप से actually ये चीज़ें expect नहीं की जाती कि आप role number लिखने में गलती कर दो तो please role number को आपके ये जो basic चीज़ें जो आप फिल करेंगे कि कितने questions आपने attempt कर लिए हैं जो आप जितने भी questions attempt करते हैं फर्स्ट जो आपकी front sheet होती है face पे आप लिखकर आते हो माक करके आते हो कि आपने क्या-क्या questions attempt किये हैं तो उसे अच्छे से फिल कीज़ेगा हडबढाईएगा मत exam में जितना आता है उतना अच्छे से लिखेगा and stress नि लेना panic बिलकुल नि करनी all the very best for your exams you can and you will do it all the best all the best